क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। siddh sadhak parivar के इस चैनल में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के इस कड़ी में हम कोई साधना विधान प्रयोग टोटके नहीं देने वाले हैं, अपितु आज हम चर्चा करने वाले हैं एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण विषय के बारे में, जिसका नाम है परिक्रमा का महत्व। यहाँ पे परिक्रमा अगर सीधे शब्द में कहेंगे, आप जो मंदिर जाते हैं, देवताओं के मंदिर के चारों ओर घूमते हैं, हम यहाँ परिक्रमा का माने वही समझाते हैं। और इस कड़ी में हम बात करेंगे कितने परिक्रमाएं होते हैं, कौन से देवी देवताओं का कितना परिक्रमा आपको करना है, कितना करने से सही है, और साथ में परिक्रमा कितने तरह का होते हैं। अगर आप देखेंगे हिंदू धर्म के साथ साथ जैन धर्म और बौद्ध धर्म में भी परिक्रमा का विशेष महत्व बताया गया है। कहते हैं परिक्रमा करने से व्यक्ति के तमाम तरह के पाप दूर होते हैं और जीवन से समस्याओं का साया भी दूर होने लगता है। और यही वजह है कि मंदिर में परिक्रमा के साथ साथ हिंदू धर्म में तो मांगलिक कार्यों में भी परिक्रमा या फेरी लगाने की परंपरा है। आइए हम इस कड़ी में जानते हैं परिक्रमाओं के बारे में, जैसे कि अलग-अलग तरह की परिक्रमा और उनका महत्व होता है। जैसे पहला है देव मंदिर परिक्रमा। इस परिक्रमा का मतलब सीधे तौर पर जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम, तिरुवन्नमला, तिरुवनंतपुरम, shaktipeeth और jyotirling आदि की परिक्रमा से जोड़कर देखा जाता है। और दूसरा है देवमूर्ति परिक्रमा। जब हम मंदिरों में जाकर भगवान शिव, देवी दुर्गा, भगवान गणेश, भगवान विष्णु जी, भगवान hanuman आदि मूर्तियों की परिक्रमा करते हैं तो इन्हें देवमूर्ति परिक्रमा कहा जाता है।
अब बात करते हैं नदी परिक्रमा के विषय में। तीसरी जो परिक्रमा है वो नदी परिक्रमा होती है, जैसे बेहद ही मुश्किल कहा जाता है। इसमें प्रमुख और पावन नदियों जैसे माँ नर्मदा, सिंधु नदी, सरस्वती, गंगा, यमुना, सरयू, शिप्रा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी इत्यादि नदियों की परिक्रमा का विधान बताया गया है। और नदियों की परिक्रमा करने वालों को सालों साल पहाड़ों, जंगलों आदि से होकर गुजरना पड़ता है और ऐसे में स्वाभाविक है कि यह परिक्रमा बिल्कुल भी आसान नहीं होते हैं। तो उसके पश्चात आता है पर्वत परिक्रमा। नाम से ही जाहिर है यह परिक्रमा पर्वतों की ही होती है, क्योंकि भारत देश में पर्वत भी पूजे जाते हैं और ऐसे में लोग कई बार पर्वतों को भी परिक्रमा करते हैं, जैसे गोवर्धन पर्वत की परिक्रमा, गिरनार पर्वत की परिक्रमा, कामदगिरी परि मेरु पर्वत, हिमालय, नीलगिरी, तिरुमल्ले आदि पर्वतों की परिक्रमा करते हैं। अब बात करें हैं वृक्ष परिक्रमा। हिंदू धर्म में जो भी वृक्ष या पेड़ पौधे पूजनीय माने जाते हैं, लोग उनकी भी परिक्रमा करते हैं और इसे वृक्ष परिक्रमा कहा जाता है। जैसे शनिवार को पीपल के पेड़ की परिक्रमा की जाती है, बरगद की पेड़, तुलसी के पौधे के भी परिक्रमा किए जाते हैं। इस परिक्रमा का विशेष महत्व बताया गया है। तत्पश्चात हम बात करेंगे तीर्थ परिक्रमा के विषय में। तीर्थ स्थल वाले शहरों की परिक्रमा को तीर्थ परिक्रमा कहा गया है। जैसा चौरासी कोस की परिक्रमा, अयोध्या, उज्जैन, पंचकोशी प्रयाग यात्रा इत्यादि। तत्पश्चात आता है चार धाम परिक्रमा। हिंदू धर्म के प्रमुख चार धामों की परिक्रमा को चार धाम परिक्रमा कहा जाता है। जैसे छोटी चारी धाम की यात्री की यात्रा, जिसमें केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री आते हैं, या फिर बड़ी चार धाम की यात्रा जिसमें बद्रीनाथ, द्वारका, जगन्नाथपुरी या रामेश्वरम की यात्रा करना आता है। अब आखिरी में जो आता है वो है भरतखंड परिक्रमा और विवाह परिक्रमा। भरतखंड परिक्रमा जब पूरे भारत की परिक्रमा की जाती है तो इस भारतखंड परिक्रमा कहते हैं। मुख्य तौर पर साधु संत यह यात्रा करते हैं और यात्रा बेहद ही मुश्किल और चुनौतीपूर्ण होते हैं। यह सिंधु से शुरू होकर कन्याकुमारी में खत्म होते हैं। आखिरी में आता है विवाह परिक्रमा।
हिंदू धर्म की शादियों में वर और वधु अग्निकुंड के चारों तरफ सात बार परिक्रमा करते हैं और इसके बाद ही विवाह संपन्न होता है और इसे विवाह परिक्रमा कहा जाता है। अब बात करते हैं परिक्रमाओं के नियम के विषय में। आपको कौन से देवी देवताओं के कितनी परिक्रमाएं करने हैं। भगवान शिव जी के आधी ही आपको परिक्रमा करने हैं। maadurga का एक परिक्रमा, भगवान गणेश और hanuman जी की तीन परिक्रमा, भगवान विष्णु जी की और उनके दस अवतारों की चार परिक्रमा, सूर्यदेव की चार परिक्रमा, तुलसी माता की कम से कम तीन या एक सौ आठ परिक्रमा, पीपल के पेड़ की कम से कम पाँच या एक सौ आठ परिक्रमा, शनिदेव जी की सात परिक्रमा। और एक बात ध्यान रहे, जिन देवताओं की परिक्रमा का विधान नहीं हो उनकी तीन परिक्रमा आप कर सकते हैं। फिर बात करेंगे अभी परिक्रमा करने की सही तरीके के विषय में। जब भी आप देवी देवताओं की परिक्रमा करें तो इस बात की सुनिश्चित करें कि परिक्रमा दाएं की तरफ से शुरू करनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि दैवीय शक्ति की आभा मंगल की गति हमेशा दक्षिणावर्ती होते हैं और जानकार बताते हैं कि उल्टी परिक्रमा करने से व्यक्ति के इसके दुष्प्रभाव भी झेलने पड़ सकते हैं। अब परिक्रमा आप ऐसे चुपचाप तो नहीं कर सकते, आपको परिक्रमा के समय यह मंत्र पढ़कर परिक्रमा करना चाहिए। और मंत्र ऐसा है, यानि कानि च पापानि जन्मांतर कृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणे पदे पदे। इस मंत्र का मतलब है, हे भगवान, जाने अनजाने में मेरे द्वारा किए गए और पूर्व जन्मों के भी सारे पाप इस प्रदक्षिणा के साथ साथ नष्ट हो जाए। भगवान मुझे अच्छी बुद्धि प्रदान करें। नहीं तो आप अपने गुरु मंत्र, जब आप दीक्षा लिए हैं, दीक्षा के समय आपके गुरुदेव जी ने आपको जो मंत्र दिए हैं, आप अपने गुरु मंत्र नहीं तो आप इष्ट देव के मंत्र को भी जप करते हुए परिक्रमा कर सकते हैं। इस विषय में जिनको ज़्यादा जानकारी चाहिए हो, हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। आज के लिए इतना ही था। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का और दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। ओम क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय siddh sadhak parivar।